भारत ने ishan kishan के 210 के विस्फोटक दोहरे शतक और विराट कोहली के 113 के शानदार शतक के बदौलत बांग्लादेश को तीसरे वनडे मैच में शनिवार को 227 रन से रौंद दिया। भारत ने बांग्लादेश के सामने 50 ओवर में 410 रन का विशाल लक्ष्य रखा था, जिसके जवाब में बांग्लादेश ने एक सौ बयासी रन पर ढेर हो गई। यह वनडे क्रिकेट में बांग्लादेश की सबसे बड़ी हार है, जबकि भारत के लिए यह इस प्रारूप में तीसरी सबसे बड़ी जीत है। इस सीरीज में अपने पहले ही मैच में ishan kishan ने तबातोड़ बल्लेबाजी करते हुए प्लेयर ऑफ द मैच का अवार्ड जीता। ishan kishan ने अपने करियर का पहला शतक और दोहरा शतक जड़ते हुए 131 गेंदों पर 24 चौके और 10 छक्कों के साथ 210 रन बनाए। ishan kishan 24 साल के हैं, 145 दिनों में इनका यह दोहरा शतक है। यह कीर्तिमान रचने वाले सबसे युवा बल्लेबाज बन गए हैं। साथ ही उन्होंने 200 रन के आंकड़े तक पहुंचने के लिए सबसे कम गेंदों में 126 भी खेली है। दोहरा शतक लगाने के बाद ishan kishan तीन मैचों के वनडे सीरीज में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी में से एक हो गए हैं। उन्होंने एक मैच में 210 रन बनाए हैं। इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर बांग्लादेश के मेहदी हसन हैं, जिन्होंने तीन मैचों में 141 रन बनाए। तीसरे नंबर पर मैच में शतक जड़ने वाले विराट कोहली हैं, जिन्होंने मैच में तीन मैच में 127 रन बनाए हैं। ishan kishan के धमाकेदार पारी खेलने के बाद बिहार सहित पूरे देश में ishan kishan की जमकर तारीफ लोग कर रहे हैं। एक से एक बड़े-बड़े लोग ishan kishan के धुआंधार पारी की बधाई दे रहे हैं। इतना ही नहीं, बिहार साथ ही साथ ishan kishan के घर पर भी जश्न का माहौल देखने के लिए मिला है। हर बिहारी आज ishan kishan के इस धुआंधार पारी खेलने के बाद, अ, जश्न मना रहा है, साथ ही साथ उन्हें बधाई दे रहा है। सोशल मीडिया पर ishan kishan को बधाई देने का ढेर लग चुका है। इसी क्रम में, अ, आम लोगों के साथ खास लोग भी बधाई देने के सिलसिले में जुड़ गए हैं। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar ने भी ishan kishan को बधाई दी है, लेकिन बधाई देने के बाद ही ishan kishan के जितने सारे फैंस हैं, साथ ही बिहार के जितने सारे खिलाड़ी हैं, उन लोगों ने nitish kumar के जम की क्लास लगा दी है। nitish kumar को कमेंट करके ज़बरदस्त तरीके से उन्हें ट्रोल कर दिया है। nitish kumar ने बिहार के ishan kishan को बधाई देते हुए बहुत कुछ बातें लिखी, लेकिन इसी दरमियान कई लोगों ने nitish kumar के इस बधाई को लेकर दूसरे एंगल में ले लिया। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar ने लिखा है कि भारत की ओर से बांग्लादेश के खिलाफ तीसरे एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच में सबसे तेज दोहरा शतक लगाने पर बिहार के प्रतिभाशाली खिलाड़ी श्री ishan kishan जी को बधाई एवं शुभकामनाएं हैं। उनके इस प्रदर्शन से न सिर्फ बिहार बल्कि पूरा देश गौरवान्वित कर रहा है। इनके इस बात से लिखने के बाद लगातार लोग नीचे कमेंट करके nitish kumar को जम के सुना रहे हैं।
किन्हीं ने लिखा है, शुक्रिया मुख्यमंत्री जी, अगर बिहार में इतना शानदार स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर ना होता तो खिलाड़ियों के प्रोत्साहन के लिए स्कीम ना होती। खेल प्रतिभाओं का पलायन कर दूसरे राज्यों में खेलना पड़ता है। ishan kishan की सफलता में आपका अभूतपूर्व योगदान है, बधाई स्वीकार करें। साथ ही साथ किन्हीं लोगों ने लिखा है कि आज तक मैं ishan kishan को झारखंड का ही जानता था। साथ ही साथ एक, एक भाई लिखते हैं कि मुख्यमंत्री जी, ishan kishan के शानदार प्रदर्शन पर सिर्फ बधाई से काम नहीं चलेगा। बिहार में कई ishan kishan, तेंदुलकर और धोनी निकल सकते हैं, लेकिन आपने बिहार में खेल और खिलाड़ियों का भविष्य खराब कर रखा है। पुरानी मानसिकता से निकलिए या गद्दी को छोड़िए, बिहार के युवाओं के सुनहरे भविष्य के खा-, खातिर। तो इस तरीके से बिहार के जितने सारे लोग हैं nitish kumar के ishan kishan पर बधाई देने पर लगातार nitish kumar को जमकर सुना रहे हैं। आपको बताएं कि बिहार में एक भी स्टेडियम सही नहीं है और बिहार में जो भी स्टेडियम खुले हैं और वो तालाब के रूप में तब्दील हो गया है। चाहे मधुबनी की बातचीत कीजिए, चाहे पटना का मोइनुल हक स्टेडियम की बातचीत की जाए, चाहे कई जगह कई जिलों में ऐसे स्टेडियम बनाए गए हैं जहां पर तालाब के रूप में तब्दील हो चुके हैं। यानी कि यूँ कहें कि बिहार में खेल और खिलाड़ियों के प्रोत्साहन के लिए बिहार सरकार बिल्कुल विफल है और बधाई देने में सबसे आगे बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar है। खिलाड़ियों के लिए जो बिहार का एक बोर्ड बना है वो भी पूर्ण रूप से भ्रष्ट हो चुका है और वहाँ पर कोई प्रकार की कोई ना तो स्कीम है और ना ही बिहार के खिलाड़ियों के लिए खेलने की कोई व्यवस्था की जाती है और ना ही बिहार में खिलाड़ियों के सुंदर भविष्य को संवारने के लिए यहाँ पे कोई कोशिश की जाती है। हालांकि महागठबंधन की सरकार बनने के बाद ये उम्मीद जगी है, क्योंकि तेजस्वी यादव लगातार खिलाड़ियों और कलाकारों को लेकर कई बार बातें कह चुके हैं, लेकिन सरकार बने हुए भी तीन महीने हो चुके हैं, तीन महीने से ज़्यादा हो चुके हैं, लेकिन अभी तक ऐसी कोई व्यवस्था नहीं की जाए जिससे ये कहा जाए कि आने वाले दिनों में खिलाड़ियों के लिए भी बिहार सरकार कुछ अच्छा करेगी। आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। फिलहाल के लिए इतना ही, देखते रहिए the Bihar top. बहुत बहुत धन्यवाद।